बेल का juice बहुत ही मीठा है, लेकिन हाँ टेस्टी है, जिसकी वजह से बहुत सारी गर्भवती महिलाओं को क्रेविंग भी हो सकती है। गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो गया है, बेल के जूसेस आपको बहुतायत मात्रा में मिल रहे हैं। अच्छा लगता है क्रेविंग के नाम पे अगर आपने हाफ ग्लास पी ली, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन इतनी ज़्यादा इसके अंदर शुगर भरी हुई है, वो आपकी pregnancy के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। और इनफैक्ट बहुत सारे लोग आपको ये भी बोलेंगे कि ये pregnancy में अनसेफ है क्योंकि इससे मिसकैरेज होते हैं। तो क्या है इसकी पूरी की पूरी सच्चाई, क्या ये सेफ है या अनसेफ है? pregnancy के दौरान बेल का सेवन करना क्या हमारे लिए फ़ायदेमंद है? सबके बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन क्या है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर हम इस बेल के juice की बात करें तो ये बहुत ही अनहाइजीनिकली तरीके से बनाई जाती है, क्योंकि आपको इसके पानी का उपयोग कहाँ कैसे किया गया है इसके बारे में बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है। और इसके अंदर अगर साफ़ पानी का इस्तेमाल किया भी गया है तो आपको ये बिल्कुल नहीं पता कि इसमें कितनी ज़्यादा मात्रा शुगर की मिलाई गई है। ये एक सिप पीते ही इतना ज़्यादा मीठा लग रहा है, इसका मतलब कि बहुत ज़्यादा एडेड शुगर है जो कि आपकी बॉडी के लिए सही नहीं है। अगर आप गर्भावस्था के दौर से गुजर रही हैं, डॉक्टर्स के पास आपकी सारी रिपोर्ट्स होती हैं कि आपका ब्लड शुगर कितना स्पाइक कर रहा है, ग्लूकोज के भी टेस्ट होते हैं, तो आपको स्ट्रिक्टली लिमिटेड शुगर के ऊपर कंट्रोल किया जाता है कि बहुत ज़्यादा शुगर आपको नहीं खानी है। और कुछ महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज़ होती है, उनके लिए तो शुगर बिल्कुल जहर के समान है, तो उनको बिल्कुल कंट्रोल्ड वे में अपने शुगर का इंटेक रखना होता है। इवन उनको फ्रूट्स का भी जो मीठापन होता है, कई बार फ्रूट्स भी बहुत सारी महिलाओं को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है क्योंकि शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा अगर बॉडी में जाती है उससे नुकसान ही नुकसान आपके शरीर को देखा जाता है। दूसरी चीज़ है, अगर इसके पर्टिकुलर अगर सिर्फ और सिर्फ बेल, जिसे हम लोग वुड एप्पल कहते हैं, अगर उसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं। इसके बहुत अच्छे डाइटरी फाइबर होते हैं जो कि आपके गट हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं, आपका डाइजेशन इंप्रूव होता है, जिससे कि कॉन्स्टिपेशन से भी आपको राहत मिलती है। आपको गैस या अपच की जो समस्या होती है या हार्टबर्न की समस्या जो कि आपको pregnancy के दौरान होती है, उसमें भी आपको राहत मिलती है। लेकिन अगर आप इसका ओवर यूज़ कर लेते हैं तो इसके नुकसान ही नुकसान आपको देखने के लिए मिलते हैं। एक तो आपके पेट के लिए भी गड़बड़ है, दूसरी चीज़ है कि गर्भ के लिए भी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर जो तत्व पाए जाते हैं टैनिन, इसके लिए आपका जो गर्भ होता है वो टैनिन को इतना ज़्यादा वो रेजिस्ट नहीं कर सकता है। जो टैनिन की मात्रा होती है जो कि आपको चाय कॉफ़ी से भी मिलती है या जो बेल होता है वो भी पूरी तरह से सेफ आपकी गर्भावस्था के लिए नहीं होता है। लेकिन मैं आपको यही बोलूँगी कि इस तरह के जूसेस पीने के बजाय अगर आपको बेल की क्रेविंग हो रही है तो आप एक से दो पल्प, एक चम्मच दो चम्मच जो उसका पल्प होता है वो घर पर ही निकाल करके एज it is खा लीजिए, कोई इश्यूज नहीं है। लेकिन इस तरह का इतना शुगर कंटेंट वाला जो juice होता है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होगा।
तो अगर आप इसका लिमिटेड यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया कि एक चम्मच या दो चम्मच उसका पल्प अगर दिन भर में खा लेती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इतना हो सकता है, मतलब इतना परमिसिबल है, लेकिन इससे ज़्यादा की ओवर यूज़ आपको नहीं करनी है, ये गर्भ के लिए नुकसानदायक हो सकता है। लेकिन कई बार बहुत सारी महिलाओं को ये मन में क्वेश्चन होता है कि इसके जो बीज होते हैं वो और भी ज़्यादा खतरनाक होते हैं। तो जी नहीं, अगर एक से दो बार इसके बीज को अगर आपने निकल भी लिया या आपके मुंह में चला भी गया तो इससे भी कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन हाँ, अगेन मैं आपको यही बोलूँगी कि इसका लिमिटेड यूज़ ही करना चाहिए आपको। घर पर ही इसका juice बनाइए जहाँ पर आपको पता है कि उसमें आपने क्या डाला है। अगर आप, आपने उसमें नींबू डाली है या फिर थोड़ा सा अगर आपने गुड़ डाला है तो आपको पता है कि ये इंग्रेडिएंट मैंने डाली है जो कि आपकी बॉडी के लिए सही है। लेकिन जो बाहर से प्रिपेयर हो रहा है उसकी आपको ना पानी की समझ है ना आपको ये शुगर कितना डाला हुआ है ये भी पता नहीं चलता। और पीने से तो लग रहा है कि इसमें आधा कप तो ये पूरा इसके अंदर शुगर ही होगा। तो इस तरह के जूसेस आप बिल्कुल अवॉइड करें, ये आपकी pregnancy के लिए अच्छा नहीं है। Thank you so much for watching Twins My World.